हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Intellect Design एरेना लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो यहां पर काफी अच्छा खासा करीब करीब तीन से चार परसेंट के आसपास जंप देखने को मिला एंड डबल धमाका प्लस यहां पर माइक्रोसॉफ्ट से रिलेटेड भी यहां पर एक बड़ी अनाउंसमेंट हुई है। क्या है पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, तो आज एक लेटेस्ट अपडेट न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें, यहां पर आठ सौ सैंतालीस रुपए पैंतीस पैसे इसका आज का ही है। लो की बात करें आठ सौ एक रुपए नब्बे पैसे इसका आज का लो है। अगर बात करें ओपनिंग की तो आठ सौ पांच रुपए पांच पैसे पर ये ओपन हुआ था, बट मार्केट की कंडीशन काफी खराब थी। इवन आफ्टर अगर बात करें Intellect Design एरेना की तो एक जबरदस्त स्थिति में यहां पर जो कि नजर आया था। पूरे दिन मार्केट की कंडीशन काफी ज्यादा खराब थी। एंड अगर बात करें बावन वीक हाई की तो नौ सौ छियासी रुपए पैंसठ पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें पांच सौ सतहत्तर रुपए पैंतालीस पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि इसका बावन वीक हाई है वही इसका मैक्सिमम है। एंड काफी टाइम मैंने आपको बोला है गाइस कि इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए। आने वाले टाइम में हो सकता है ये काफी जबरदस्त सिचुएशन में हो, हो सकता है ये पंद्रह सौ रुपए के आसपास भी दिखे, क्योंकि जिस तरीके की जो सिचुएशन है, जो इसका बिजनेस है, उसको देखते हुए यहां पर सिचुएशन काफी बेहतरीन से बेहतरीन हो सकती है। तो सबसे पहले हम इसके एनालिसिस की बात कर लेते हैं। तो जो आज वॉल्यूम ट्रेड हुआ है नौ लाख छियानवे हजार छह सौ बारह क्वांटिटी जो कि एनएसई पे ट्रेड हुई है। बीएसई की बात करें तो बीएसई पे करीब करीब पैंतीस हजार पैंतीस हजार क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। एंड अगर बात करें स्वॉट एनालिसिस की तो बारह स्ट्रेंथ है, एक वीकनेस है, दो अपॉर्चुनिटीज है, तीन थ्रेट नजर आ रहे हैं। फेस वैल्यू की बात करें तो पांच रुपए इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। मार्केट कैप की बात करें ग्यारह हजार दो सौ अट्ठाईस करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। बीस दिन के एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो उनतालीस हजार पांच सौ चौंतीस क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है लास्ट बीस दिन में। एंड आज की बात करें तो एक बेहतरीन बाइंग हुई है, जबरदस्त बाइंग हुई है, लगातार बाइंग हुई है, एक बेहतरीन बाइंग की गई है। इवन आफ्टर मार्केट की कंडीशन काफी खराब थी एंड मार्केट की कंडीशन काफी खराब थी, फिर भी जो भी इस यहां पर मार्केट में जो भी इन्वेस्टर है उनका ट्रस्ट यहां पर जो कि एकदम से बना हुआ था। एंड अगर बात करें इसके अलावा इसके सेंटिमेंट की तो ऑफकोर्स गाइस इस लेवल पर भी मैं तो ये कहूंगा कि ले सकते हैं, नो डाउट आने वाले टाइम में एक बेहतरीन सिचुएशन में आ सकता है। एंड अगर बात करें इसके अलावा इसके फाइनेंशियल की तो फाइनेंशियल कंडीशन जो कि काफी बेहतरीन है। यहां पर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें पांच सौ आठ करोड़ का रेवेन्यू शो किया है दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन में एंड एक उभरता हुआ जबरदस्त ग्रोथ वाला रेवेन्यू यहां पर शो किया जा रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो एक अच्छे खासे प्रॉफिट के साथ भी है कंपनी, एक सौ चार करोड़ का प्रॉफिट भी अर्न किया है दिसंबर क्वार्टर में। एंड अगर बात करें ईपीएस की तो यहां पर भी सिचुएशन काफी मजबूत है। एंड अगर बात करें शेयर होल्डिंग की तो प्रोमोटर होल्डिंग तीस पॉइंट यहाँ पर छियासी परसेंट के आसपास बनी हुई है। नो डाउट कि हल्की हल्की होल्डिंग यहाँ पर छोड़ी जा रही है मार्केट में, यहाँ पर जो कि धीरे धीरे एग्जिट किया जा रहा है। ऑफ कोर्स इसको हल्का सा थ्रेट बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पर मार्च 2021 से लेके यहाँ पर होल्डिंग को छोड़ा गया है, यहाँ पर छोड़ा गया है, यहाँ पर छोड़ा गया है, यहाँ पर भी छोड़ा गया है मार्च क्वार्टर में। एंड अगर बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की तो यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। इवन मार्च क्वार्टर में डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है मार्च क्वार्टर में। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक होल्डिंग जो कि इंक्रीज हुई है, एक अच्छा साइन ऑफ कोर्स नहीं बोल सकते। जितनी पब्लिक होल्डिंग ज्यादा होती है चांसेस शेयर प्राइस के मेंटेन रहने के ही होते हैं। तो गाइज अगर बात करें अदर्स की तो अदर्स की एंट्री जो कि यहाँ पर भी फ्लैश आउट हुई है पॉइंट जीरो वन परसेंट के साथ मार्च क्वार्टर में। तो अगर बात करें इसके अलावा जो कि म्यूचुअल फंड की, तो होल्डिंग पॉइंट फोर फाइव परसेंट के साथ इंक्रीज हुई है मार्च क्वार्टर में। फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो पॉइंट फाइव फोर परसेंट के साथ डिक्रीज हुई है। अब बात करते हैं इसके टोटल नंबर ऑफ शेयर की मार्केट में कितने हैं। तो टोटल नंबर ऑफ शेयर की बात करें तो यहां पर जो कि तेरह करोड़ पैंतालीस लाख पचपन हजार चौदह क्वांटिटी वॉल्यूम मार्केट में ट्रेड हो रहा है, जिसमें से चार करोड़ पंद्रह लाख छब्बीस हजार चार सौ उनतीस क्वांटिटी वॉल्यूम है वो प्रोमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है। पब्लिक के पास है नौ करोड़ छत्तीस लाख इक्कीस हजार तीन सौ पैंतालीस quantity. And apart from the जो कि share held by employee trust, non promoter non public के पास भी करीब करीब जो यहाँ पर क्वांटिटी है साढ़े साढ़े चौदह हजार क्वांटिटी के आसपास जो कि यहाँ पर भी बनी हुई है। एंड अब बात करते हैं ऑफकोर्स गाइस यहाँ पर क्वांटिटी का ज्यादा नहीं है, इवन जो कि फेस वैल्यू ऑलरेडी एक बार स्प्लिट हो चुकी है, दस रुपए से पांच रुपए किया जा चुका है। एंड अब बात करते हैं इसके एग्जैक्टली जो कि दूसरी ब्रेकिंग न्यूज क्या है। दूसरी नहीं ऑफकोर्स गाइस यहां पर जो कि पहली ब्रेकिंग न्यूज आना सबसे पहले बाकी है, जो कि काफी बड़ा धमाका यहां पर अनाउंस किया किया जा चुका है, वो देख लेते हैं। तो यहां पर अगर बात करें न्यूज की तो Intellect Design Arena bucks trend after collaboration with Microsoft. Microsoft के साथ कोलैबोरेशन हुआ है इंटेलेक्ट डिजाइन एरेना का। एंड ऑफ कोर्स काफी बड़ी न्यूज है, आज की ही अपडेट है। जैसे ही ये न्यूज मार्केट में आई एक बड़ा धमाका यहां पर जो कि इवन देखने को मिला। इवन आफ्टर मार्केट की कंडीशन काफी खराब थी, जो कि Intellect Design Arena rose 1.62% to rupees 829.3 after the company said it has partnered Microsoft to establish the corporate banking transformation on cloud. So guys, of course, अगर क्लाउड प्रोडक्ट की बात करें तो काफी अच्छी खासी डिमांड है मार्केट में। इवन आप बात करें क्लाउड प्रोडक्ट की, लाइक माइक्रोसॉफ्ट अज्योर की बात करें या फिर अडोबे की बात करें या फिर आप ओरेकल की बात करें, जितने भी जो कि सॉफ्टवेयर कंपनियां जो कि क्लाउड पे काफी फोकस कर रही हैं, एडब्ल्यूएस की बात करें, गूगल की बात करें, तो गाइस ऑफ कोर्स यहाँ पर जो कि काफी बड़ी पार्टनरशिप हुई है। Intellect Design की बात करें तो जो कि माइक्रोसॉफ्ट के साथ एक अच्छी खासी पार्टनरशिप यहाँ पर हुई है। इट मीन्स कि यहाँ पर ऑफ कोर्स नो डाउट की स्टेबिलिटी बनी हुई है। एंड पहले भी मैंने आपको बताया था कि इसमें मेरे हिसाब से एंट्री ले लेनी चाहिए, आने वाले टाइम में एक अच्छा खासा प्रॉफिट आपको दे सकता है। एंड इस न्यूज की बात करें तो हर जगह ये न्यूज फैली हुई है, Intellect Design Arena stock gain on collaborating with Microsoft. So guys यहाँ पर एक अच्छी खासी जबरदस्त पार्टनरशिप जो कि माइक्रोसॉफ्ट से हुई है Intellect Design की, एंड जिसकी वजह से यहाँ पर एक अच्छा खासा जंप भी देखने को मिला है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें दूसरी न्यूज की तो वो भी एक अच्छी खासी न्यूज है। सबसे पहले हम इसके जो कि जो कि इवन इंक्लूडिंग दैट न्यूज जो कि एग्जैक्टली क्या डिविडेंड दिया है, क्या इसकी सिचुएशन रही है, वो भी देख लेते हैं। तो यहां पर अगर बात करें पीछे के रिकॉर्ड की, तो पीछे का जो अभी रिकॉर्ड है, इवन जो बोर्ड मीटिंग की बात करें तो बोर्ड मीटिंग जो कि 5 मई को, दूसरी अनाउंसमेंट ये है कि 5 मई को इसका रिजल्ट आने वाला है। तो मेरे हिसाब से रिजल्ट इसका बेहतरीन रहने वाला है, एक जबरदस्त रिजल्ट यहां पर जो कि आने वाला है। एंड अगर बात करें डिविडेंड की, तो डिविडेंड हिस्ट्री जो कि जीरो है, अभी तक अपने एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर को इसने डिविडेंड नहीं दिया है। बोनस की बात करें कोई बोनस नहीं है। स्प्लिट की बात करें तो गाइज ऑफ कोर्स पांच रुपए इसकी ऑलरेडी जो कि मार्केट में फेस वैल्यू है। एंड अगर बात करें राइट इशू की तो एक बार राइट इशू भी निकाला है इसने 2017 में फाइव रेशियो ट्वेंटी टू, इक्यासी रुपए के प्रीमियम के साथ। And apart from that AGM की बात करें तो यहां पर जो लास्ट एजीएम हुई थी 4 अगस्त 2021 को, उसके बाद अभी जो नेक्स्ट एजीएम की अनाउंसमेंट अभी तक नहीं हुई है। तो कुल मिला के सिचुएशन काफी बेहतरीन है, मेरे हिसाब से इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए एंड एक अच्छा खासा प्रॉफिट आप अर्न कर सकते हैं। लेटर की बात करें तो ऑफकोर्स गाइज ये लेटर जो कि ऑलरेडी जा चुका है, जो माइक्रोसॉफ्ट के साथ जो पार्टनरशिप हुई है उस पार्टनरशिप को लेके एक अच्छी खासी बेहतरीन पार्टनरशिप यहां पर जो कि Intellect Design एंड माइक्रोसॉफ्ट की हो चुकी है। इस लेटर के थ्रू बीएसई और एनएसई को इन्फॉर्म किया जा चुका है। सो गाइज एंट्री ले सकते हैं और आने वाले टाइम में एक बेहतरीन प्रॉफिट इसमें कमा सकते हैं। So thanks lot for watching the video. So please take care, please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.